किसान भायो नमस्कार मैं पुनिस से सौधिया किसान भायो आज की इस वीडियो में हम आपको एक जेवी कीट नासक के वारे में बताने वाले हैं जो आता है इसको कंपनी का निरंज जेल के नाम से जो किसान भाई जेवी खेती करते हैं और के निक खेती करते हैं उनके लिए य अच्छा ना लगे तो आप इसे डिस्लाइक भी कर सकते हैं और यदि आप हमारी वीडियोज आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हम से जुर भी सकते हैं तो चलिए जानते हैं निरन्जल के वारे में अरगनिक प्रोडेक्ट है यह एक वनस्पतिक जेविक जेल है यानि कि इसको जो बनाया जाता है जो हमारा नीम का तेल होता है और एक पॉंग मिया के तेल का मिस्रण होता है देखिए नीम और आप जानते हैं कीटनासक के तोर पर हम इस्तमाल करते हैं और पॉंग मिया पॉंग मिया आप जानते होंगे करंज का जो तेल होत पर दोनों तरह के कीटों को चाहे वह सकिंग पेश्ट वाले कीटों या पती चवाने वाले कीटों तो हर तरह के कीटों को बहुत एफेक्टिव तरीके से कंट्रॉल करता है यदि मैं इसकी कीमत की बात करूँ तो जो देखे यह निरन जैल है इसकी जो एक केजी की पैकिंग की कीमत हमें मिल जाती है वो 400 पेचितर से लेके 500 रुपे की रेंज में मिल जाती है और एक केजी जो होता है वो एक इकड में एक बार के स्प्रे के लिए प्रयाप्त रहता है देखे इस प्रे में हमें जो इसकी डोज रखनी है वो आप 5 से लेके 10 ग्राम वो आप according ले सकते हैं कि आपकी जो फसल है उसकी कौन सी स्टेज में है छोटी फसल है तो कम डोज लें, बड़ी फसल है या कीटो का टैक जादा है तो जादा डोज रख सकते हैं तो पांस से लेके 10 ग्राम पर लेटर पानी में मिलाकर स्प्रेक करना होता है यानि कि जो एक केजी का पैक होता है उसको आप एक एकड़ की फसल में एक बार में स्प्रे कर सकते हैं किसी भी फसल पर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं चाहें फरलो वाले पौदे हों चाहें वेजेटेवल क्रॉप हों या सीरियल क्रॉप हों अनाज वाली फसले हों तो किसी पर भी है यदि आपकी फचलों पर सकंग पेश्ट या पती चवाने वाले कीटो का टैक है तो आप इसका इस्प्रे ले सकते हैं बहुती अच्छा है काम करता है यदी हम इसकर रिपीट इस्प्रे की बात करें तो 10 से 12 दिन बाद आप इसक जो स्प्रे है वो के पूफ में तेज दूप में इसका ऐस्प्रे ना करें तो आप इवनिंग का समय काफी अच्छा रहता है तो इवनिंग टाइम में आप इसका इस्प्रे कर सकते हैं और जब भी आप की फासलों में फ्लोवनिंग स्टेज रहो यानि कि फूल आने की अवश्च sail हो उस समय पर आप इसका इस्प्रेइभ ना करें तो किसान बाई उस तरीके से आप इसको क्यों कर सकते हैं तो बहुत यह अच्छा प्रोडक्ट आप एक को कंपनी का तो किसान बाई यही थी आज की जानकरी जानकरी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें अन्य फार्मर के साथ इसको शेर जरूर करें ताकि उन तक भी जानकरी पहुँच सके, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकरी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, धन्यवाद